हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। पिछले वीडियो में हम सिग्नल्स और सिग्नल्स का डेफिनेशन, सिग्नल क्या होता है और इनका क्लासिफिकेशन तक आ गए थे। इस वीडियो में हम उनके क्लासिफिकेशन को डिटेल में पढ़ेंगे वन बाय वन। देखिए, पहला continuous टाइम और discrete टाइम सिग्नल्स क्या होता है। ये पहला है continuous टाइम सिग्नल्स क्या होते हैं। Continuous टाइम सिग्नल ये क्या continuous, देखिए जो टाइम के साथ continuous हो ऐसा सिग्नल, या नहीं ऐसा सिग्नल जो टाइम के हर एक इंस्टेंट पे कुछ ना कुछ वैल्यू रखता हो, उस सिग्नल को क्या कहेंगे हम? Continuous time signal. तो ये क्या हो जाएगा, the signal which have some value, some value at every instant of time is called continuous time signal. Continuous time signal. इसके लिए एग्जाम्पल, एग्जाम्पल क्या होगा, ऐ-, ऐसा सिग्नल जो हर टाइम उस पर टाइम के हर एक, अ, इंस्टेंट पे कुछ ना कुछ वैल्यू, अ, रखता हो, उसे क्या कहेंगे हम? Continuous time signal. For example sine wave होती है, साइन वेव इसका एग्जाम्पल है continuous टाइम सिग्नल का। किस टाइप की वो को दिखती है हमें, इस टाइप से होती है। ये क्या साइन वेव, यहाँ पे देखिए ये साइन वेव का, का फॉर्म होता है, इस टाइप से हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पे देखिए टाइम की कोई भी वैल्यू और इस पे जीरो पे जीरो है, अ, यहाँ पे चले कुछ वैल्यू आई, यहाँ पे चले कुछ वैल्यू आई, यहाँ पे आए, मतलब टाइम के एक्सिस पे देखिए हर एक, अ, अ, टी के लिए कुछ ना कुछ ये वैल्यू कंटेन कर रहा है। तो ऐसे सिग्नल को क्या कहते हैं हम? Continuous time signal. और क्या एग्जाम्पल हो सकते हैं इसके? टेम्परेचर, टेम्परेचर क्या होता है? Continuous होता है। Pressure, sound, cosine wave etcetera. ठीक है, ये है continuous टाइम सिग्नल। नेक्स्ट हमारा discrete time signal. Discrete time signal, इसमें क्या फर्क होगा continuous से? देखने से क्या लग रहा है? डिस्क्रीट मतलब, अ, जो डिस्क्रीट, अ, टाइम की डिस्क्रीट, अ, पॉइंट्स पे वैल्यू रखता हो। कहने यहाँ पे क्या था, हर एक पॉइंट पे थी, यहाँ पे क्या होगा, कुछ पॉइंट पे होगी टाइम के। ठीक है, तो टाइम के कुछ प-, प-, पॉइंट पे क्या होगी, वैल्यू होगी सिग्नल की। The signal which have some value at certain instants of time, instants of time is called discrete time signal, discrete time signals. तो ये क्या होगा, टाइम की हर एक वैल्यू पे नहीं हो रखेगा वैल्यू, लेकिन कुछ, अ, उस पे होगा, वैल्यू उस पे रखेगा, ठीक है। अगर मैं इसका, इसके लिए एग्जांपल दूं, ये टाइम का एक, एक वो फंक्शन है, इन, टाइम यहाँ पे क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल। इसके लिए मैं अगर कुछ वैल्यू रखता, मान लो इसके जीरो पे इस, ये कुछ वैल्यू थी, टी वन टाइम पहुंचा उस पर कुछ वैल्यू हो गई, टी टू पे अगेन कुछ वैल्यू हो गई, टी थ्री पे ऐसे ही टी फोर पे। तो यहाँ पे क्या, ह-, देखिए वहां पे क्या था, हर एक टाइम पे था, देखिए कंटिन्यूअस। डिस्क्रीट में देखिए जीरो से, अ, पहले जीरो पे था, फिर टी वन पे, और जीरो से और टी वन के बीच में कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है। तो टी वन से लेकर T to, a, T two to के बीच में कुछ नहीं है। तो क्या हो रहा, कुछ पॉइंट्स पे स्पेसिफिक इंस्टेंट ऑफ टाइम पे, पे वैल्यू, अ, कंटेन कर रहा हमारा सिग्नल। तो ऐसे इसको क्या कहते हैं हम, डिस्क्रीट टाइम सिग्नल, ठीक है। और क्या एग्जांपल हो सकता है इसका, अ, हम क्या करें, if we draw blood samp-, uh, blood samples of a patient, of a patient every hour, हम क्या कर रहे हैं, किसी पेशेंट का, का ब्लड ले रहे हैं, हर घंटे बाद उसका क्या कर रहे हैं, ग्राफ बना दे रहे हैं। तो कुछ इस टाइप से बनता है वो ग्राफ। तो वो किस टाइप का ग्राफ होता है, डिस्क्रीट टाइम सिग्नल्स का ग्राफ होता है, ठीक है। और इस टाइप के हम तो ग्राफ काफ़ी पढ़-, पढ़ते आए हैं, इसमें मैथमेटिक्स में जो ग्रा-, ग्राफ वाला पोर्शन होता है वो ज़्यादातर डिस्क्रीट वाला ही होता है। वहाँ पे हम ग्रा-, ग्राफ बनाते हैं इन सब के लिए, अ, होरिज-, वो जो होता है क्या होता है, हिस्टोग्राम, ये सब जो होता है वो किसके एग्जाम्पल आ जाएंगे, डिस्क्रीट टाइम सिग्नल्स के। नेक्स्ट, नेक्स्ट पढ़ते हैं continuous valued signal. अब continuous वैल्यूड किसे कहेंगे, ऐसा सिग्नल जिसका एम्पलीट्यूड continuous चेंज हो रहा हो, ठीक है, जिसका एम्पलीट्यूड continuous चेंज हो रहा हो, तो ऐसे सिग्नल को क्या कहेंगे हम, continuous वैल्यूड। ये डिस्क्रीट भी हो सकता है और continuous भी हो सकता है। देखिए कैसे, if variation, variation in the amplitude of signal is continuous then then it is called it is called continuous valued signal. Continuous valued signal. अगर किसी सिग्नल का एम्पलीट्यूड कंटिन्यूअस चेंज हो रहा है तो हम उसे क्या कहेंगे, continuous वैल्यूड। ये दोनों तरीके के हो सकते हैं, किस किस तरीके के हो सकते हैं ये, ये कंटिन्यूअस भी हो सकते हैं और डिस्क्रीट भी होते हैं, हो सकते हैं। देखिए मैं दो ग्राफ बना के दिखाता हूँ कि, किस टाइप से। पहले मैं कंटिन्यूअस का बना के दिखा रहा हूँ। मैंने साइन वेव ले ली, ठीक है, एक्स टी इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, ये ए साइन ओमेगा टी। तो ये, ये, ए साइन ओमेगा टी के वो हो गया। नेक्स्ट देखिए एम्पलीट्यूड क्या हो रहा है, कंटिन्यूअस चेंज हो रहा है, यहाँ पे कुछ हो रहा है, यहाँ पे कुछ हो रहा है, यहाँ पे कुछ हो रहा है, एम्पलीट्यूड कंटिन्यूअस चेंज होना चाहिए। सेकंड, अगर इस ऐसा कोई सिग्नल है, जीरो पे कुछ उसकी वैल्यू थी ये, यहाँ पे फिर कुछ और है, ये कुछ और वैल्यू रख रहा है, ठीक है, फिर उसके बाद उसकी वैल्यू क्या हो रही है, सिग्नल की घट रही है, यहाँ जीरो हो गई, इस टाइप से। तो ये, ये जो सिग्नल है देखिए इसका जो एम्पलीट्यूड है, यहाँ पे कुछ और था, फिर कुछ हुआ, फिर कुछ हुआ, फिर कुछ हुआ, फिर कुछ हुआ, एम्पलीट्यूड जो इसका क्या हो रहा है, इस सिग्नल का कंटिन्यूअस चेंज हो रहा है। तो हम क्या कह सकते हैं, ये दोनों सिग्नल क्या है, continuous वैल्यूड। continuous वैल्यूड मतलब एम्पलीट्यूड कंटिन्यूअस चेंज होना चाहिए, उसी को क्या कहते हैं हम, continuous वैल्यूड। नेक्स्ट था हमारा con-, uh, discrete, uh, valued signal. Discrete valued signal, इसमें क्या होगा, इसमें कंटिन्यूअस एम्पलीट्यूड हो रहा था, इसमें क्या होगा, डिस्क्रीट में कंटिन्यूअस एम्पलीट्यूड चेंज नहीं होगा, तो हम इसे डिस्क्रीट वैल्यूड बोल देंगे, बस इतना है। If the variation, if the, uh, variation of signal, variation, variation of, variation in amplitude, amplitude होना चाहिए ना, of signal is not continuous, is not continuous, continuous change नहीं हो रहा है, बट चेंज होगा कुछ इंस्टेंट, अ, कुछ वैल्यूज के साथ, ठीक है। But signal but signal has certain discrete amplitude levels, तो ऐसे सिग्नल क्या कहते हैं हम, डिस्क्रीट वैल्यूड सिग्नल। अब देखिए मैं इसको एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ कैसे। इसमें क्या होगा, एम्पलीट्यूड कंटिन्यूस चेंज नहीं होगा, लेकिन चेंज होगा किसके बाद, कुछ इंस्टेंट्स के, के साथ। ये भी क्या हो सकते हैं, दोनों हो सकते हैं, मे बी कंटिन्यूस और मे बी डिस्क्रीट। देखिए कंटिन्यूस का मैं एग्जांपल देता हूं, इसमें क्या होना चाहिए, एम्पलीट्यूड जो, जो कंटिन्यूस चेंज नहीं होना चाहिए। तो एम्पलीट्यूड कंटिन्यूस चेंज नहीं होना चाहिए, कुछ इंस्टेंट के बाद तो हो सकता है। जैसे ये सिग्नल देखिए, अगर मैं इस सिग्नल को देखता हूँ, ये एक टी के साथ सिग्नल है, पहले स-, इ-, इ-, यहाँ पे क्या हो रहा है, जीरो, इसको मैं टी वन नाम दे दिया, इसको टी टू नाम दे दिया। देखिए यहाँ पे जीरो से टी वन के, टी वन टाइम के बाद ये चेंज हुआ है, टी वन तक इसकी वैल्यू कितनी थी, यहाँ तक मान लो ये ए थी, उसके बाद क्या हो गई इसकी वे-, इसके एम्पलीट्यूड की वैल्यू बी हो गई है। तो यहाँ पर कंटिन्यूस चेंज हुआ क्या, जीरो से टी वन के भी लिए वैल्यू सेम रही। यहाँ क्या हो रहा था, हर एक के लिए चेंज हो रही थी कं-, उसमें। देखिए इधर कंटिन्यूस में क्या था, हर एक, हर एक के लिए डा-, हर एक पॉइंट पर चेंज हो रही थी। यहाँ पे क्या हर एक पॉइंट पर चेंज नहीं हो रही है। और डिस्क्रीट का मैं इसी में एग्जाम, अ, बनाऊँ कि, किस टाइप का होगा। डिस्क्रीट में क्या है, यहाँ पे देखिए हर एक पॉइंट पे चेंज, एम्पलीट्यूड चेंज हो रहा है। यहाँ पे क्या होगा, टी वन मान लो टी वन पे जीरो है, बाकी के तीन पॉइंट पे ये वैल्यू रही, उसके बाद क्या हो गया, कुछ, अ, अगलों, अगलों पे ये रही, नेक्स्ट इस टाइप से ये वैल्यू रही। तो हम क्या कहेंगे, देखिए यहाँ पे क्या है, ये जीरो, ये T one, T two, T three, इन सब टाइम के लिए क्या रही वैल्यू, सेम रही। ये मान लो ए हो, इसके लिए बी, ये सी हो जाए, तो इन तीन इंस-, जो तीन इंस्टेंट ऑफ टाइम है इनके लिए वैल्यू सेम रही है। यहाँ पे क्या हो रहा था, डिस्क्रीट में हर एक डिस्क्रीट पॉइंट पे वैल्यू चेंज हो रही थी हर एक टाइम के लिए। देखिए यहाँ पे कुछ और थी, यहाँ पे कुछ और थी, यहाँ पे क्या तीनों के लिए सेम है, अगले फिर ऐसे ही कुछ और के लिए सेम होगी। तो इस टाइप के सिग्नल को कहते हैं हम क्या, डिस्क्रीट वैल्यूड सिग्नल। नेक्स्ट पढ़ते हैं, चलो इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। और थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।